Hello and I welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। defence ministry of India और hindustan shipyard limited के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है, जिस कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू 2.3 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स है, जो कि अपने आप में एक बहुत ही बड़ा अमाउंट है। इसमें defence ministry of India को 5 शिप्स मिलने वाले हैं। जो सबसे यूनिक चीज़ है इस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में वो ये है ना कि जो शिप का डेवलपमेंट हो रहा है ये 100% इंडिजियस है, जिसको कि 100% भारत में डिज़ाइन किया गया और जो कंस्ट्रक्शन भी होगा वो भारत, भारत में ही होगा, जो कि Visakhapatnam में होने वाला है। और इस शिप का जो वेट रहने वाला है वो तकरीबन 44,000 टन्स रहने वाला, जो कि अपने आप में एक हेवी वेट हो जाता है। अगर आप सिर्फ इसी आर्टिकल को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ना बहुत कुछ इस कॉन्ट्रैक्ट में समझ में नहीं आएगा। कहने का मतलब है कि आपको इस कॉन्ट्रैक्ट का जो जो इम्पोर्टेंस है वो समझ में नहीं आएगा जब तक कि आपके पास थोड़ा सा एक इंडियन डिफेंस के बारे में एलिमेंट्री आइडिया नहीं होगा। तो जिनके पास थोड़ा बहुत एलिमेंट्री आइडिया है उनको ये पता होगा कि हमारा जो डिफेंस है वो आपका डेंजरसली डिपेंडेंट है रशिया, रशिया के ऊपर। अभी बहुत ऐसे लोगों को लग सकता है ना कि जो रशिया और इंडिया है ये दोनों फ्रेंड हैं। ध्यान रखिएगा कि इंटरनेशनल रिलेशंस में कोई किसी का दोस्त नहीं होता। हर देश देखता है कि उसके बेनिफिट में कौन सा देश सामने वाला खड़ा है। किसी टाइम पे कभी एक ज़माना था जब यूएसए का जो रिलेशंस थे वो पाकिस्तान के साथ काफ़ी अच्छे थे, लेकिन आज उसका ठीक विपरीत देखने को मिलता है। आज ये देखने को मिलता है कि यूएसए है वो इंडिया को सपोर्ट कर रहा है। बहुत अच्छी बात है हमारे लिए कि यूएसए इंडिया को सपोर्ट कर रहा है, लेकिन हमें उस सपोर्ट में ये नहीं भूल जाना चाहिए ना कि हम जो हमारे पास्ट में हुए तो उसको हमें नहीं भूलना चाहिए। साथ में हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि हमारा जो डिपेंडेंसी है उसको हम किस तरीके से अपने ऊपर उसको हम डिपेंडेंट बनाएं, यानी कि हम सेल्फ रिलायंट बनाएं और दूसरे के ऊपर से हम डिपेंडेंसी अपने आप को हम कम करें। अब कुछ लोगों के दिमाग में ये सवाल आ सकता है कि जो हम जो शिप डेवलपमेंट की हम बातें कर रहे हैं उस शिप का रिक्वायरमेंट क्या है। तो एक तो शिप होता है जो वॉर में फ्रंट लाइन पर लड़ता है, जो वॉरशिप होता है। उसके बाद दूसरा शिप होता है जो उसे आर्म्स, एम्यूनेशंस, जो उनके रिक्वायरमेंट, जो वॉर के रिक्वायरमेंट के जो सामान होते हैं वो पहुंचाता है। तो इस फ्लीट का जो रिक्वायरमेंट है, जो उसका काम रहने वाला है, वो सप्लाई चेन को किस तरीके से और स्मूथ बनाया जा सके वो रहने वाला है। किस तरीके से जो हमारे नेवल फोर्सेस हैं उनको समय पे उनका जो वॉर का जो सामान है, जो इक्विपमेंट्स है वो मिल सके, वो फास्ट मिल सके। और इस जो शिप का जो पेलोड भी रहने वाला है, जो ये जो इसमें कैपेसिटी रहने वाला है काम करने का, वो भी काफ़ी एक अच्छा कैपेसिटी रहने वाला, जो काफ़ी पेलोड कैरी कर सकता है। वॉर में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है ना कि आपका जो सप्लाई चेन है वो डिसरप्ट ना हो, वो जितना स्मूथ जितना क्विक रहता है वॉर में, रियल टाइम वॉर में जो एडवांटेज है वो आपके पास, मतलब उस देश के पास वो उतना ही ज़्यादा रहता है।
अब कुछ मैं कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों के साथ में, और मैं ये भी चाहूँगा कि आप लोग भी इस इन्फॉर्मेशन को खुद अपने एंड पे पढ़ें ताकि आपको इस इन्फॉर्मेशन का जो जानकारी का जो रियल जो कोर है, इसका जो रियल इंपॉर्टेंस है वो समझ में आ सके। Around 70% of the equipments of Indian air force are of Russian origin. आप समझ सकते हैं अगर किसी भी देश का एयरफोर्स अगर 70% अगर दूसरे कंट्री के द्वारा मैन्युफैक्चर्ड आर्म्स एमुनेशन या किसी भी तरीके से उनके इक्विपमेंट्स पे डिपेंडेंट है तो आपका देश का जो डिफेंस है वो कितना ज़्यादा वनरेबल है। यहाँ मेरा कहने का ये मतलब नहीं है मैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मैं इंडियन फोर्सेस को कमज़ोर नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन फिर भी आप ये समझ सकते हैं कि अब कोई भी देश 100% तो इंडिपेंडेंट या सेल्फ रिलायंट नहीं हो सकता, ये सभी को पता है, ये मुझे भी पता है। लेकिन 70% अगर आपका देश का डिफेंस अगर किसी और देश के हाथ में है तो आप समझ सकते हैं कि जब रियल टाइम वॉर होगा तो ऐसा पॉसिबिलिटी जनरेट हो सकता है कि जो हमारा जो सप्लाई चेन है वो डिसरप्ट हो जाए, क्योंकि हमारा जो, जो सामान है, जो वॉर का जो इक्विपमेंट्स है वो supplied by some other country है। उसके, उसके अलावा आप देख सकते हैं कि, अ, कभी एक दौर था, जैसे कि मैंने बताया, जैसे नाइनटीन सेवेंटीज़ एटीज़ का दौर था कि जब जो यूएसए का जो रिलेशन था वो पाकिस्तान के साथ काफ़ी अच्छा था, तो वो उस दौर में यूएस भारत को कभी भी समान डिफेंस इक्विपमेंट्स नहीं दिया करता था, क्योंकि 1971 में जो, अ, वॉर हुआ था इंडिया पाकिस्तान, इसमें क्या था कि पाकिस्तान, चाइना और यूएसए तीनों तकरीबन एक साथ अपने आप को इनडायरेक्टली सपोर्ट कर रहे थे। तो इसी साल 1971 में इंडिया को, अ, यूएसएसआर के साथ में इंडो सोवियत पैक्ट साइन करना पड़ा था, जिसके कारण क्या था कि अगर इंडिया के ऊपर कोई भी खतरा होता तो उस वक्त, अ, यूएसएसआर जो था उस वक्त पे वो इंडिया को सपोर्ट करता। ये भी एक रीज़न है ना कि क्यों इंडिया के पास जो डिफेंस के जो सामान है वो खूब सारे रशियन ओरिजिन के क्यों है। लेकिन अब वो समय आ गया है जहाँ पे जो हमारा जो डिपेंडेंसी है वो हम खुद के ऊपर रखें। 3 मार्च 2022 का द इंडियन एक्सप्रेस का आप एक आर्टिकल देख सकते हैं जहाँ पे काफ़ी अच्छी तरीके से समझाया गया है कि किस तरीके से जो हम है वो डिपेंडेंट है रशिया के वेपन्स के ऊपर। तकरीबन 80-85% जो हमारा डिपेंडेंसी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली है वो रशियन सप्लाइड वेपन्स के ऊपर में है, जो कि आप भी समझ सकते हैं कि जो कि अच्छी बात नहीं है। आई होप कि मैंने इस वीडियो में आप लोगों को कुछ पॉजिटिव समझा पाया हूँ, आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.